गुरुदेव परिवार की युनिटी के लिए किन-किन बातों का ध्यार रखना चाहिए? परिवार एक समुह का जीवन है, तो आदमी को एक तो गुष्य पर कंट्रोल रखना चाहिए भी शांती से रो बात कहना तो शांती से, शांती रखो बात कहने में यानि हम सहिस्त नुता रखें, दूसरा कुछ कोई बोल भी गया, ततकाल गुष्य में नहीं आएं ततकाल त्रतिक्रिया यथा संभवतिया नय करें, तो सहिस्त नुता रखना, संभवता रखना, ये अच्छा तरीक है दूसरा स्वार्थ हावी नहीं होना चाहिए कि मैं ज़्यादा हरपलू, मैं संपत्ति ज़्यादा लो वो स्वार्थ पारिवारिक कलह को पैदा करने वाला बन सकता है तो स्वार्थ हावी नहीं हो दूसरे के हित का भी चिंतन होता है तो परिवार में अच्छा माहूल रह सकते हैं तो सहिष्णुता श्वार्थ का त्यांग ये दो चीजे हैं तो परिवार में शांती रहने की काफी संभावना रह सकती है